अब बात करेंगे दुनिया की खास तोर पर इस्राइल इस्राइल गाजा और दक्षिन लेबनान के अलावा बीरू तक लगातार हमले कर रहा है इस्राइल के हमले के जवाब में हिजबुला ने ड्रोन से मिसाइल दागी लेकिन युद में इस्राइल को बड़ा जटका नेटो के तीन देशों ने दिया तुर्की के प्रेसिडेंट एर्दवान के दाओं से इस्राइल बहुत बड़ी मुश्किल में घिरता जा रहा है देखिए I have a message for the tyrants of Tehran. If you strike us, we will strike you. There is no place in Iran that the long arm of Israel cannot reach. And that's true of the entire Middle East. And some other Western readers are now calling for an arms embargo against Israel. Shame on them. अकेला इस्राइल साथ फ्रंट पर बरावर की मार चल रही है. लेकिन नेतन्याहू को जिन देशों से युद्ध में साथ की उमीद थी, वो भी एक एक कर रुक बदलते जा रहे हैं. नेतन्याहू का ये गुस्सा, ये जुन्जलाहट यूं ही नहीं. फ्रांस ने इस्राइल को हत्यार सप्लाई तक ठप कर दी है. युद्ध में साथ देने की बात तो दूर है. जिसके बाद नेतन्याहू फ्रांस पर फट पड़े हैं. ये प्रेज़ेंड माकरॉन और वेस्टरी जुन्जला इस्राइल को खरी खोटी सुनाने भर पर बात खत्म नहीं हुई है. ब्रिटेन ने सिगनल दिये है कि इसराइल का साथ देने की ताकत फिलहाल उसमें नहीं. ब्रिटिश पीम कीर स्रार्मन ने इसराइल से सैयम की अपील की है. साथ ही ये भी क्लियर किया कि ब्रिटेन को घाजा युद से नुकसान हुआ है. यानि नेटो के तीन ताकतवर देश इसराइल से दूरी बनाते दिख रहे हैं. इसमें पहला देश है तुर्की जिसने पहले ही इसराइल के खिलाफ मोर्चा खोल रखा है. दूसरा फ्रांस जिसने इसराइल के हत्यार सप्लाई रोक कर नेतन्याहू को सेट बैक दिया है. तीसरा ब्रिटेन जो इरान इसराइल युद्ध से दूरी बनाने की दुहाई दे रहा है. नेटो फोर्सिस के 32 देशों में ये तीन देश ऐसे हैं जिनकी सहन ने शमता सिर्फ अमेरिका से कमा की जा सकती है. इन जैसे क्या और देश हैं जो इसराइल के लिए अपना नुकसान नहीं जेलने का बाहाना बना सकते हैं. तो क्या सिर्फ अमेरिका ही इसराइल को बचाने आएगा इस्राइल और अमेरिका मिलकर क्या अरब लीग के 22 देशों से युद्ध जीत पाएंगे इस्राइल की मुश्किलें दिन बढ़ती जा रही है जिसका असर युद्ध के मैदान में साब दिख रहा है इस्राइल के हमले तेज होते जा रहे है गाजा में भी और अदम उखरता जा रहा है सारा जोड लगा कर भी लडाका गुरूप इस्राइल के आगे टिक नहीं पा रहा है तस्वीर पांच अक्तूबर की राथ हुए हमले की है बेरूत हवाई एड़े के करीब गोल्डन पलाजा पर बं परसा है जमीन फाल दमाके के बाद यहां भीश इंगारी उगली की बगल का गैस टेशन भी जद में आ गया इसराइल ने इस इलाके में कुलाड धमाके किये राद भर हमला होता रहा जिसमें हिजबुल्ला को भारी नुकसान हुआ छे अक्तूबर की सुबा इससे भी भ्यानक द्रिश्य बेरूत में दिखाई देने लगे एक धमाका बारूत से पढ़ गया बेरू धुए के गुबार से आस्मान धग गया जब धुआ छटा तो द्रिश्य दिल दहलाने वाला था मटिया मेट हो चुकी थी बहुमंजिल इमारत खंडर में जिंदगी तलाश रहे थी लोग इसराइल ने रात और दिन का फर्क मिठा लेकिन हिजबुल्ला भी हार मानने को तयार नहीं इरान ने नए हिजबुल्ला चीफ का नाम भी फाइनल कर लिया है बताया जा रहा है कि नया हिजबुल्ला चीफ का नाम इबराहीम अमीन अलसयत बताया जा रहा है इबराहीम ने 1985 में हिजबुल्ला के घोशना पत्र जिसे के तहट लिबनान की संसत के लिए चुने गए थे। साल 2001 में हिजबुल्ला की शूरा काउंसिल में चुने जाने के बाद इबराहीम हिजबुल्ला की पॉलिटिकल विंग के हेड है। अताबिक इबराहीम एरान के जियाततर राजनाईकों से सीधे संपर्क में रहते हैं। हिजबुल्ला की रणनीती तयार करने में इबराहीम अमीन का एहम रोल रहता है। लिबनान और एरान के रिष्टों की एहम कड़ी इबराहीम आयातुल्ला खामनेई के एक करीबी बताय जाते हैं। नए हिजबुल्ला चीफ के तौर पर जिने इबराहीम अमीन का नाम सामने आया है। उनका बैकग्राउंड इजराइल को डराने वाला है। इबराहीम अमीन अलसायत लेबनान के बैका के हाउचल नभी गाउं के रहने वाले हैं। साल 1981 में बेरूत की लेबनानी उनिवरस्टी से केमिस्ट्री में ग्रैजुएट अमीन विदेश में भी पढ़ाई कर चुके हैं। इबराहीम ने 1984 में फ्रांस के स्टार्ट्सबर्ग उनिवरस्टी से मास्टर्स की डिग्री ली। साल 1987 में उन्होंने ओर्लियंस उनिवरस्टी से केमिस्ट्री और फिजिक्स में पिएजडी भी की।